हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Learning Need पर। और मुझे पता है कि इस बार मैंने ctet के लिए पढ़ाया नहीं है। ctet जो जुलाई में होने वाला था तब तक तो मैं आपको पढ़ा रही थी ctet के लिए। उसके बाद ctet जो है वो मैं इस पर मैंने ब्रेक लगा दिया था पूरी तरह से, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें पढ़ा रखी हैं ctet के लिए, सारे ही सब्जेक्ट पढ़ा रखे हैं, पैडागॉजी अलग पढ़ा रखा है, सब्जेक्ट अलग पढ़ा रखा है, सब कुछ चैनल पे अवेलेबल है। अब उसी को बस रिपीट कराते रहना कहीं ना कहीं मुझे काफ़ी ज़्यादा सही नहीं लग रहा था, इस वजह से नहीं पढ़ा था। लेकिन अब जब लास्ट मोमेंट है तो निश्चित रूप से जिन बातों का आपको ध्यान रखना है उन बातों को एक बार रिमाइंड कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। तो आज हम कुछ बेसिक देखने वाले हैं, खासकर जो लोग पहली बार देख रहे हैं वो भी देख सकते हैं, जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन अभी तक नहीं की है, जिनको लग रहा है कि मेरी तैयारी में कुछ कमी है, वो ज़रूर एक बार देख लेंगे। हम लोग लास्ट में भी देखेंगे कि किन तीन बातों का आपको स्पेशली ध्यान देना है तो आप परीक्षा पास करने के चांसेस जो है वो आपके ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो फिलहाल पहली बात करते हैं कि क्वालिफाइंग मार्क्स कितने हैं, तो आपको नब्बे लाना है, ठीक है। आपका कैटेगरी कुछ भी हो, आप अपना टारगेट नब्बे ही मिनिमम मान के चलिए। मिनिमम है, मैक्सिमम आप कितना भी ला सकते हैं, अच्छी बात है, ठीक है। बैकग्राउंड नॉइज़ के लिए सॉरी, वो एक बड़ा रीज़न है कि इस बार मैंने लाइव नहीं पढ़ाया है, ठीक है, यही सारी चीज़ें। खैर, तो आपको नब्बे नंबर जो है वो अपना क्या मान के चलना है, मिनिमम मान के चलना है, चाहे आपकी कैटेगरी कुछ भी हो, ठीक है। पहली बात ctet में। दूसरी बात करते हैं कि अब जो लोग पहली बार देने जा रहे हैं तो उन्हें कौन से तीन चीज़ों का ध्यान रखना है, या नब्बे नंबर हमें लाने हैं तो कैसे लेकर आने हैं। तो देखिए, अगर आप प्राइमरी लेवल का दे रहे हैं एग्ज़ाम तो निश्चित रूप से आप मान के चलिए कि आपके जो पांच सब्जेक्ट होते हैं जिनके तीस तीस प्रश्न आते हैं, यानी कुल डेढ़ सौ प्रश्न आते हैं, इनमें से आप एक सब्जेक्ट को जो आपका सीडीपी है उसको अलग कर दीजिए, तो चार सब्जेक्ट में पंद्रह पंद्रह नंबर की सिर्फ और सिर्फ आपकी पैडागॉजी सेक्शन आता है, यानी पूरे साठ नंबर आपके पैडागॉजी सेक्शन से ही आ जाते हैं। सिर्फ इन चार सब्जेक्ट की हम बात अभी कर रहे हैं, अभी हम सीडीपी को अलग रखे हुए हैं। सीडीपी तो निश्चित रूप से आपको पढ़ना ही है ctet के लिए, है ना, बहुत सारी चीज़ में कवर होती हैं। तो साठ नंबर आपके पूरे तरह से पैडागॉजी होते हैं। अगर आप अपर लेवल पे जा रहे हैं तो और ऐड हो जाते हैं उसमें, ठीक है, क्योंकि उसमें आपका जो मेन सब्जेक्ट होता है, चाहे आपने S S T ली हो, चाहे आपने साइंस मैथ्स लिया हो, वो ज़्यादा मार्क्स का आता है, तो उसमें पैडागॉजी सेक्शन भी बढ़ जाता है, ठीक है। तो उस सिचुएशन में आप सत्तर से पचहत्तर मार्क्स अपना मान के चलिए ओवरऑल पैडागॉजी के लिए, ठीक है, इतना आपको मान के चलना है। तो इतने नंबर तो आपके पैडागॉजी से हैं, और डेढ़ सौ में अगर साठ घटा दिया जाए तो नब्बे ही बचते हैं, और नब्बे में नब्बे प्रश्न तो आपके सही होंगे नहीं, यानी अगर आपकी कमांड पैडागॉजी पे नहीं है तो निश्चित रूप से आपका पास होना संभव नहीं होगा। अब जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है और लग रहा है कि अब कुछ हम नहीं जानते हैं, है ना, या ctet पहली बार दे रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या पढ़े क्या ना पढ़े, तो आप पहले सबसे प्लेलिस्ट में चले जाइएगा, सारी पेडागॉजी सब्जेक्ट होगी या कोई भी चैनल या कोई भी बुक जो भी आपको समझ में आए, है ना, शॉर्टकट में तरीके में समझ में आ जाए, वहाँ पे आप पेडागॉजी पढ़िए अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ा है तो। क्योंकि सब्जेक्ट की अगर बात करते हैं तो चाहे वो हिंदी हो, इंग्लिश हो, दो आपकी या संस्कृत होगी, दो लैंग्वेज होगी, उसमें पंद्रह पंद्रह नंबर का जो आता है ना गद्यांश पद्यांश आता है, जो कि आसान होते हैं सॉल्व करना, इन्हें कठिन नहीं होता है। संस्कृत इंग्लिश में हो सकता है आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो, हिंदी में प्रॉब्लम नहीं होती है, मैक्सिमम इसमें आंसर आपके सही ही हो जाते हैं। प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। बाकी सब्जेक्ट की बात करते हैं, EVS की बात कर लें, मैथ्स की बात कर लें, तो निश्चित रूप से इसमें से कुछ ना कुछ प्रश्न आपको बनेंगे ही बनेंगे। अभी तक आपने जो कुछ भी पढ़ा है, जो एनसीईआरटी बेस्ड है, उसमें से कुछ प्रश्न आपको निश्चित रूप से बनने ही बने। ऐसा कोई प्राणी नहीं है जिसको कोई भी प्रश्न ना बने, अगर वो पढ़ता लिखता है तो, पढ़ के यहाँ तक पहुँचा है तो, है ना। तो मेन अभी फोकस किस पे करना है आपको, अपने पेडागॉजी सेक्शन पे फोकस करना है, वो आपको सारे सब्जेक्ट का स्ट्रॉन्ग करना है। दूसरा आपको फोकस करना है, साठ नंबर आपके पेडागॉजी के हो गए। दूसरा आपको फोकस करना है सीडीपी, अभी हमने चार ही सब्जेक्ट को देखा था ना, सीडीपी तीस, अगर ये आपके स्ट्रॉन्ग है, मानते हैं कि नब्बे में से नब्बे नंबर का नब्बे प्रश्न आप सही नहीं करेंगे, कुछ कटेंगे नंबर, मान लीजिए अस्सी मान लीजिए, इसको दस नंबर काट देते हैं, तो बाकी के जो हमारे अभी साठ प्रश्न बचे हुए हैं जो एनसीईआरटी बेस्ड है, उसमें से कुछ तो बनेंगे, बीस बनेंगे, तीस बनेंगे, दस बनेंगे, बनेंगे कि नहीं बनेंगे? तो निश्चित रूप से आप नब्बे तक पहुंच जाएंगे। नब्बे तक पहुंचना CTET में कोई भी मुश्किल काम नहीं है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। कुछ लोग गलती क्या करते हैं, अच्छा जो लोग पहली बार देने हैं वो क्या गलती करते हैं ये हम देख लेते हैं। तीन गलती करते हैं पहली बार देने वाले। पहली गलती प्रिपरेशन के टाइम करते हैं। वो क्या करते हैं ना कि हम ट्वेल्थ लेवल तक का रट डालें, हम ये रट डालें, एनसीईआरटी रट डालें, उसके एक्स्ट्रा रट डालें, दुनिया भर की जीके रट डालें, इतना पढ़ डालें एक्स्ट्रा चीज़ें कि मतलब उसकी कोई सीमा नहीं। देखिए एक्स्ट्रा चीज़ों की कोई सीमा नहीं है, ज्ञान की कोई सीमा नहीं है। अगर आप EVS पढ़ रहे हैं तो उसकी कोई सीमा नहीं है ना, उसमें साइंस भी आ जाएगा, SST भी आ जाएगा, आप पढ़ते जाएंगे, समय अपना लगाते जाएंगे, पर प्रश्न तो उसमें से पंद्रह ही आने हैं ना, पंद्रह से ज़्यादा नहीं आएंगे। पढ़ना अनलिमिटेड है इसके लिए। सीडीपी आप जो पेडागॉजी पढ़ेंगे तो पेडागॉजी एक निश्चित है, एक डिसाइडेड है, कुछ उसमें ऐसा ज़्यादा नहीं है। उसके बेसिक कॉन्सेप्ट्स आपने समझ लिए, शिक्षण की समझ लिए, शिक्षण विधियाँ समझ ली, बेसिक ट्रिक्स समझ ली, तो पंद्रह प्रश्न ही आएंगे, लेकिन पढ़ना लिमिटेड है, अनलिमिटेड नहीं पढ़ना है। तो पहले पेडागॉजी पे फोकस करिए, वो आपका पहले कंप्लीट होना चाहिए। बाकी फिर एक्स्ट्रा ज्ञान तो आपको प्राप्त करना ही है, वो आप प्रैक्टिस करते हुए भी पा सकते हैं। तो पहली गलती तो बिगनर्स जो है वो ये करते हैं, स्टार्टिंग में जो फ्रेशर्स हैं वो यही करते हैं कि वो दुनिया भर का ज्ञान बटोरने के चक्कर में पेडागॉजी जो सबसे मेन है CTET के लिए वो छोड़ देते हैं। ये आपको नहीं करना है। कुछ नहीं पढ़ा है तो अभी पेडागॉजी सारे सब्जेक्ट की एक बार रिवाइज़ कर डालिए बस, और कुछ मत करिए, तो भी आपका CTET निकल जाएगा निश्चित रूप से, है ना। दूसरी गलती क्या करते हैं, तो ये तो प्रिपरेशन के टाइम की गलती हो गई। दूसरी गलती जो करते हैं वो एग्जाम टाइम में करते हैं, वो आपको नहीं करनी है, है ना। वो क्या करते हैं लैंग्वेज चूज़ करने में। हालांकि इसके बाद तीसरी गलती जो सबसे मेन चीज़ है वो भी मैं बताऊंगी, पर पहले भी लैंग्वेज का देख लेते हैं।
देखिए, मान लीजिए आपने लैंग्वेज वन जो है वो चुन रखा है हिंदी, मान लेते हैं कि आपने हिंदी चुन रखा है। आपने लैंग्वेज टू जो है वो चुन रखी है इंग्लिश, इंग्लिश नहीं चुन रखी है तो संस्कृत आपने चूज़ की होगी, है ना, कुछ इन दोनों में से कोई चीज़ आपने चूज़ की है। अब जब प्रश्न आएगा, जब आपका पेपर आएगा तो उसमें सा मतलब आपके जो प्रश्न रहेंगे नब्बे नब्बे प्रश्न तो आपके पहले रहेंगे, हो जाएंगे। उसके बाद लैंग्वेज का सेक्शन स्टार्ट होता है, ठीक है, उसके बाद भाषा का सेक्शन स्टार्ट होता है। तो उसमें प्रश्न इस तरह से रहते हैं कि आपको पहले मिलेगा इंग्लिश, जो पेपर आप अगर आप संस्कृत चूज़ किए तब तो आपको संस्कृत के लिए अलग से बुकलेट मिलेगी, ठीक है, उस संस्कृत का पेपर अलग से मिलता है। अगर आपने इंग्लिश चूज़ की है या नहीं भी चूज़ की है तो पेपर कुल मिला के जो CTET का मेन पेपर होगा वो ऐसा होगा कि पेपर वन इंग्लिश रहेगा, इसमें प्रश्न संख्या इक्यानवे से 120 तक रहेगी। फिर उसके आगे आप जब पलटेंगे तो उसमें रहेगा पेपर वन हिंदी, इसमें भी प्रश्न संख्या इक्यानवे से 120 तक रहेगी। उसके बाद रहेगा पेपर टू इंग्लिश, इसमें प्रश्न संख्या 121 से 150 तक रहेगी। और फिर ऐसे ही पेपर टू रहेगा आपका हिंदी, इसमें भी प्रश्न संख्या यही रहेंगी जो ऊपर है, ठीक है, 121 से 150 तक। तो अब आपको क्या करना है, जो भी भाषा आपने पहले लैंग्वेज में चुनी हो, जैसे अगर आपने पहली लैंग्वेज हिंदी चुनी है तो आपको हिंदी का इक्यानवे से 120 तक वाला सेक्शन ही सॉल्व करना है, दूसरा पार्ट सॉल्व नहीं करना है। इंग्लिश आपने भाषा दो में चुनी है, लेकिन जब आप पेपर पलटेंगे, खोलेंगे तो आपको सबसे पहले इंग्लिश यहाँ मिल जाएगी। तो ये नहीं कि आपको सबसे पहले इंग्लिश मिल गई तो आप इसको सॉल्व करने लग गए, नहीं करना है। पेपर टू में चाहे कोई भी लैंग्वेज हो, इंग्लिश हो, संस्कृत हो, हिंदी हो, 121 क्रमांक से 150 क्रमांक वाला, इसको नोट कर लीजिए। पेपर लैंग्वेज वन इक्यानवे से 120 और लैंग्वेज टू 121 से 150 तक ही सॉल्व करना है। हर चीज़ दो दो बार रहेगी, हर क्रमांक दो रहेगा, लेकिन आपकी ओ एम आर शीट में हर नंबर एक ही बार रहेगा। इस चीज़ का ध्यान रखना है। दो चार भी गलती कर दी, बहुत लोग ये गलती करते हैं, बहुत बड़े बड़े लोग भी ये गलती करते हैं। मैंने खुद जब एग्ज़ाम दिया था तो मैंने देखे थे कि हमारे बहुत सारे टीचर्स जो एग्ज़ाम अटैम्प्ट कर रहे थे साथ में, ठीक है, काफ़ी एजेड एजेड थे, वो भी ये गलतियाँ कर रहे थे। तो आपको रट के जाना है कि भाई हमारा जो भी हमने लैंग्वेज वन चुना है वो इक्यानवे से एक सौ इक्कीस और जो लैंग्वेज टू चुना है उसे एक सौ इक्कीस से एक सौ पचास तक हमें अटैम्प्ट करना है। उसके पहले जो कुछ भी आ रहा है उसको इग्नोर ही करना है। तो ये गलती नहीं करनी है। ये गलती कर दी है तो फिर आपको फेल होने से कोई बचा नहीं सकता, क्योंकि आपके दो दो एक के साथ में अगर मान लीजिए आपने एक गलत अटैम्प्ट कर लिया तो दूसरा ऑटोमेटिकली गलत हो जाएगा। दोनों लैंग्वेज पूरे साठ नंबर आपके गलत हो जाते हैं। तुक्के से हो सकता है उसमें दो चार ठो बाई चांस फंस भी गया तो दो चार नंबर मिल गया तो क्या हो गया, डेढ़ सौ में साठ चले गए तो नब्बे ही तो बचे, और नब्बे में से नब्बे प्रश्न आप कभी सही नहीं करके आएंगे, तो निश्चित रूप से आप फेल हैं अगर आपने लैंग्वेज की ये गलती कर दी तो।
और बहुत लोग करते हैं, तो ये गलती नहीं करनी है। दो चीज़ हो गई, एक तो प्रिपरेशन के टाइम पे और एक ये एग्ज़ाम के टाइम पे। अच्छा, अब तीसरी चीज़ जब आपको ध्यान देनी है, एक बार वीडियो को लाइक वगैरह कर दीजिएगा लास्ट मोमेंट में। अच्छा, प्लेलिस्ट की लिंक सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है जो CTET बस के लिए है ना, बहुत छोटे छोटे वीडियोज़ में फैक्ट फैक्ट चीज़ें पढ़ाई हैं, देखिएगा, आपके अगर लगता है कि यूज़फुल है तो एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा। तीसरी चीज़ जो आपको ध्यान रखना है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। CTET का एक फंडा है जो सीबीएसई पेपर बनाता है, वो क्वेश्चंस ऐसे बनाता है। अब देखिए प्रश्न तो वही है डेढ़ सौ, टाइमिंग उतनी ही है, है ना, टाइमिंग तो कुछ बढ़ा नहीं दिया है। आप यूपी टेट वगैरह देखते हैं तो उसमें तो आपका टाइम बच भी जाता है, है ना, बहुत लोगों का। लेकिन इसमें क्या होता है, प्रश्न बहुत घुमा के पूछते हैं, प्रश्न बहुत लेंदी पूछते हैं। अभी आप लोग मॉक टेस्ट वगैरह अटैम्प्ट करते होंगे, प्रैक्टिस सेट सॉल्व करते होंगे CTET का, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखते होंगे तो पता होगा ये चीज़, है ना। प्रश्न को घुमाएगा, कोडिंग में बहुत सारे प्रश्न पूछते हैं, दे दिए हैं कोड, अब इसमें से चुनिए फिर मैच करिए। मतलब कि प्रश्न और ऑप्शन दोनों ही ऐसे होते हैं जो आपका समय ज़्यादा कंज्यूम करें। जनरली होता क्या है, पेपर मिला और हम स्टार्टिंग से सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं, अंत में जाके क्या होता है कि समय बचता ही नहीं है। और जब जनरली अच्छा होता क्या है, जो लास्ट के सब्जेक्ट होते हैं ज़्यादातर हम वही छोड़ते हैं जो हमारे लिए कठिन होते हैं। अंत में अब समय भी नहीं बचा है, वो सब्जेक्ट भी हमारे लिए कठिन है, उसमें हमें उसमें सोचना समझना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, तो आप निश्चित रूप से गलतियां करके आएंगे, है कि नहीं। तो क्या करें, कठिन वाले को पहले सॉल्व कर ले, कतई नहीं, वो भी नहीं करना है। करना क्या है वो देख लीजिए, ठीक है। तो देखिए दो तरीके हैं, ठीक है। दो तरीके इसलिए बता रही हूँ क्योंकि सबका तरीका अलग अलग होता है, सबकी सुविधा अलग अलग होती है। कोई कहते हैं ना, कोई जैसे सुबह पढ़ता है तो उसे याद होता है, कोई शाम को पढ़ता है, रात में पढ़ता है जग के तो उसे याद होता है चीज़ें, वही चीज़ है। तो हर चीज़ का दो तरीका होता है, हम लोग देख लेते हैं, आपके लिए जो सुटेबल बैठे वो आप देख लीजिएगा। पहला तरीका है कि ये मैं बहुत ज़्यादा फॉलो करती हूँ, बहुत मैंने सुपर टेट वगैरह में भी फॉलो किया है, निकल भी गया वो, खैर। तो यहाँ पे पेपर स्टार्टिंग से खोलना स्टार्ट करते हैं, पे क्वेश्चंस पढ़ना स्टार्ट करते हैं, सरसरी नज़र में, बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं, ठीक है। जो क्वेश्चंस इजी टू, मतलब कि जैसे देखते ही लगता है कि हाँ बहुत ये इजी है, या उसको पढ़ने में बहुत माथा पच्ची नहीं करनी पड़ रही है, उसका आंसर टिक करते जाते हैं, क्योंकि एग्ज़ाम आपका ऑफलाइन है, आप आराम से टिक कर सकते हैं, ठीक है। पेंसिल लिए रहिए, पेंसिल से टिक कर कर दीजिए अपना, उसको टिक करते जाते हैं और इस तरह से पूरा पेपर फिनिश कर देते हैं। आधे घंटे नहीं लगते हैं पूरा पेपर, एक बार एक नज़र पूरे पेपर पे पहुंच जाती है। उसमें जो बहुत एकदम कुछ, क्योंकि हर पेपर में हर सब्जेक्ट में कुछ प्रश्न तो ऐसे होते हैं जो उस पर नज़र पड़ते ही उसका आंसर दिमाग में आ जाता है, कुछ दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है ना। वो सब टिक भी कर डाला, इतने आपके सॉल्व हो गए। और फटाफट से हम पर ये अपना मैं पर्सनली बता रही हूँ, फिर आपको क्या करना है वो भी बताऊँगी। फिर उस जितने प्रश्न मैंने सॉल्व कर लिए हैं उसको, जैसे एक सब्जेक्ट हुआ तो उसको ओ एम आर पे भी फिल कर देती, क्योंकि ओ एम आर भरने में क्या है ना बहुत टाइम जाता है। कई बार होता है कि हम पेपर सॉल्व कर लिए, अब O M R last last में जल्दी जल्दी भरने में दिक्कत होने लगती है, टाइम कम पड़ जाता है CTET में, ये सारी चीज़ होती है।
मैंने जब पेपर दिया था तो जूनियर का CTET पेपर दिया था, तो आधे घंटे मतलब करीब पौना घंटा बचा था और मैंने कंप्लीट कर दिया था पेपर, और उसके बाद आराम से बैठे थे, कुछ भी काम नहीं था। ये ट्रिक मैंने की थी, ठीक है। तो पूरा एक बार देख लिया एक नज़र में पेपर और उसके बाद ओएमआर भी भरते गए। उसके बाद फिर जो हमारा सब्जेक्ट ज़्यादा अच्छा है उसका सेक्शन खोला कि उसमें क्या-क्या बचा है, क्योंकि अब थोड़ा दिमाग लगाना पड़ेगा, अब टाइम देना पड़ेगा प्रश्न को पढ़ने के लिए। तो आधे घंटे इसमें बीत गए और उसके बाद दो घंटे बचते हैं, दो घंटे बचते हैं तो हम उसे डिवाइड कर देते हैं। अगर हम कहते हैं बहुत नई प्रश्न हमने किया है, पचास प्रश्न भी कर लिया है, तो हमारे पास सिर्फ सौ ही प्रश्न अब अटैम्प्ट करने के लिए बचे हैं दो घंटे में, पर्याप्त टाइम रहता है। फिर आप बैठिए अपने जो सबसे अच्छा सब्जेक्ट है, फिर उससे कम, फिर उससे कम, फिर जो आपको लास्ट में अटैम्प्ट करना है। ये पर्सनली मेरा ट्रिक है। जो दूसरा है वो जो लोग एडवाइस देते हैं, ठीक है, व्यवहार में आना और एडवाइस देना दोनों में बहुत फ़र्क होता है। तो व्यवहार में जैसे मैं ये लाती हूँ, पर एडवाइस क्या दूंगी लगभग एज अ टीचर सबको कि आपका जो सब्जेक्ट सबसे ज़्यादा स्ट्रांग हो पहले आप उसे अटैम्प्ट करिए और ओ एम आर पे भर भी दीजिए तुरंत, है ना, फिर उससे वीक, फिर उससे वीक, फिर उससे वीक, है ना। तो इससे क्या हो जाता है कि मान लीजिए जैसे आपकी हिंदी बहुत स्ट्रांग है, आपने हिंदी अटेम्प्ट करना स्टार्ट किया पहले, तो तीस प्रश्न हैं, तो तीस में से मान लीजिए एक दो में आपको कन्फ्यूज़न भी है, तो भी अधिक से अधिक प्रश्न और बहुत कम समय में आप कर लेंगे, है ना। ये करिएगा, ऐसे ही करिएगा। जो ज़्यादा स्ट्रांग है वो क्योंकि उसमें समय कम लगेगा, ये तीस प्रश्न में आपको आधे घंटे भी नहीं लगेंगे करने में, क्योंकि ये आपका स्ट्रांग है सब्जेक्ट। तो जो सब्जेक्ट स्ट्रांग हो पहले उसे अटेम्प्ट करिए। मतलब आपका टारगेट क्या है, आपको समय के पहले पहले नब्बे से ज़्यादा प्रश्न सही सही कर देने हैं, समय ख़त्म होने के पहले पहले। तो आपका नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस भी ओ एम आर पे, नंबर ऑफ़ आंसर्स भी बढ़ते रहना चाहिए टाइम के साथ में, है ना। इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। ये नहीं कि हम बस अपनी बुकलेट में सॉल्व कर रहे हैं और ओ एम आर खाली, ओ एम आर में भी नंबर ऑफ़ आंसर्स बढ़ते जाना है। टाइम मैनेजमेंट CTET में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टाइम बहुत वेस्ट करते हैं CTET वाले, प्रश्न ऐसे देते हैं। आपको सब कुछ उतने में मैनेज करना है। तो जो पहले स्ट्रांग है उस पर फोकस करिए और ओ एम आर पे भर दीजिए। फिर जो एक्सेप्शनल कुछ छूटे हुए हो तो बात अलग है, आप बाद में उसके लिए टाइम ले सकते हैं। तो पहले आप लैंग्वेज अटैम्प्ट कर लीजिएगा, आसान पड़ जाता है थोड़ा, फर्स्ट लैंग्वेज आसान पड़ जाती है। सेकंड अगर आपको लगता है दिक्कत है तो बाद में सॉल्व कर लीजिए। सी डी पी कर लीजिए, सी डी पी आपकी आसान पड़ जाती है अगर आपने पढ़ी है तो, नहीं पढ़ी है तो भी कुछ प्रश्न तो निश्चित रूप से आपको बन जाते हैं। अच्छा, जिनकी मैथ अच्छी है तो वो मैथ पहले अटैम्प्ट कर लेते हैं, जिनकी EVS अच्छी है वो पहले EVS, यानी जो आपको ज़्यादा अच्छा है। ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि आप ये ही पहले करना, नहीं, जो आपका ज़्यादा स्ट्रांग है पहले आप वो करना, फिर उससे कम, फिर उससे कम। बस यही ध्यान रखना है कि ओ एम आर पे भरते जाइएगा, वो नहीं करेंगे तो लास्ट में टाइम कम पड़ेगा। तो किन चीज़ों का ख्याल रखना है, चलिए एक बार फटाफट से देख लेते हैं। फर्स्ट, प्रिपरेशन टाइम पे पैडागॉजी पे फोकस करिए। सेकंड, लैंग्वेज सही से सॉल्व करिएगा, लैंग्वेज जो आप सेक्शन चूज़ करेंगे वो गलत नहीं होना चाहिए वरना फेल हो जाएंगे। तीसरा, टाइम मैनेजमेंट, ओ एम आर साथ में भरते जाना है वरना लास्ट में टाइम कम पड़ जाएगा, नहीं मिलेगा, तो आपको बनते हुए भी आपके नंबर चले जाएंगे। इतनी चीज़ों का ध्यान रखना है जो मेन चीज़ है। बाकी सारी जो गाइडेंस होती है वो सब बुकलेट में लिखी होती हैं।
सो आई जस्ट होप कि ये सेशन आपको थोड़ा हेल्पफुल लगा होगा। ये लास्ट सेशन का जो है एक कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि गाइडेंस थी, स्पेशली जो लोग फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट करने वाले हैं उनके लिए। बाकी आप एक बार प्लेलिस्ट या एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लीजिएगा, उसमें सारे लिंक आपको दी हैं, आपके लिए निश्चित रूप से हेल्पफुल हो गए। So thanks for watching and all the best. सबको पास होके आना है, निकालना ही निकालना है। Bye bye.